हेलो और आई, वेलकम योड वोल अफेर्स, मैं हूँ प्रशान दवन, कुछी दुनों पहले मैंने ये वीडियो अपलोड करी थी कि बिग डिसिजन बाई व्लादमेर पुतिन, रश्या किसी भी अफगान रफ्यूजी को अपनी धर्ती पर ना सिर्व अपनी धर्ती पर सेंट इतनी बड़ी है कि इसका इंडिया, युएस, वेरियस कंट्रीज पर होगा और इंट्रस्टिंगली देखिए, व्लादमेर पुतिन की इसी स्टेट्पेंट के कुछी दिन बाद हम देख रहे हैं कि PM मोदी और पुतिन ने बहुत ही लंबे समय तक बताया जा रहा है 45 मिनट तक यहां पर बातचीत करी है on the issue of Taliban and Afghanistan. Now of course, media sources यहां पर यह बता रहे हैं कि meeting थी 45 मिनट की, मगर बीच में काफी translation भी हुई होगी, तो actual जो यहां पर बातचीत है most probably 20 मिनट के आसपास की रही होगी, मगर फिर भी यह बहुत ही important है कि PM of India ने openly tweet किया है कि मेरी एक detailed और useful President Putin of Russia on the recent developments in Afghanistan. तो discuss करते हैं कि यह बातचीत भारत के लिए important क्या है, इंडिया क्या expect करता है Russia से और भारत और रूस दोनों की जो सबसे बड़े concern है regarding Afghanistan यह क्या है, मगर आगे बने से पहले आप से question पूछूँगा, question आपके लिए यहां पर यह है कि आज के समय Russia host कर रहा है International Army Games 2021, आपको simply यहां पर यह बताना है कि International Army Games 2021 में से इन में से कौन सा देश participation नहीं कर रहा, इंडिया, पाकिस्तान, बिलारूस या फिर फ्रांस, comment section में करिए answer, सही answer मैं आपको दूँगा वीडियो केंथ में, नाव लादमर पतेन और पिया मोधी के बीच में बाचीत हुई है, इसमें जो करक्स था, जो में इशू यहां पर डिसकस किया गया, वो पंचीर वैली नहीं था, वो अमरुला साले नहीं था, Northern Alliance की कोई अभी तक बात भी नहीं कर रहा, भारत और रश्या के बीच में, यहा पचा सकते हैं, और लडी मनें इस पर एक वीडियो बनाई थी, कि तालेबान ने हाला की प्रॉमिस तो किया है, कि अब यह हैरोईन बेचना बंद कर देंगे नि, तो आप अगर देखो, इस्टोरिकली तालेबान का जो में बिजनस है, वो राहे, OPM बेचना, हैरोईन बेच ट्राइब के जो यह ड्रग्स है, यह जो नशीले पदार्त, यह बेचना यूरोप में, आफरिका में, इंडिया में, मगर तालेबान अब जब पावर में आ चुका है, काबल कब जा चुका है, इन्होंने बोला तो है, कि हम अब यह सब नहीं बेचेंगे, मगर क्या यह बे स्तिती ड्रग्स को लेकर बहुत जड़ा खराब है, रश्या में आपको बता होगा, एक बहुत बड़ा कंसर्न है, कि इनकी अबादी कम हो रही है, जिस तरीके से हमारे आख कंसर्न है, कि अबादी बढ़ती जा रही है, लोग बात कर रहे हैं कि कानून ले क्या हो, जिससे अबादी कंट्रोल में आए, रश्या में उल्टा केस है, यहाँ पे इनकी अबादी काफियत तक कम है, सरकार एक्चुली लोगों को पैसे देती है, अगर वो बच्चे बढ़ा करते हैं, अब एक ऐसे देश में जहाँ पर लोगों की वैसी कमी हो, ड्रग मैनेस लिटरली द देश को बरबाद कर सकती है, और रश्या का जो यूथ है आज के समय, उसका एक बहुत ही बड़ा परसेंटेज, कई एस्टिमेट ये भी बदाती है, कि 10 से लेकर 15 परसेंट जो रश्या यूथ है, यह किसी ना किसी तरीके से आज के समय एडिटेड है, किसी ना किसी परसेंट यहाँ पर यही है, कि अफगानिस्तान में आज के समय जो तालिबान की सरकार है, इनको ऑपरेट करने के लिए पैसे चाहिए होंगे, सड़के बनाएंगे, और पहले की तरह इनको बनेशन मिलेनी वाली, फ्रॉम यूएस, फ्रॉम जर्मनी, फ्रॉम फ्रॉम फ्र यूथ पॉपुलेशन बहुत बड़ी स्केल पर वहाँ पे अफेक्टेड है वाई ड्रॉम तो पंजाब में सिती और ज़रा खराब हो सकती है, अगर अफगानिस्तान से लगातार ड्रॉम फ्रॉम करते हुए भारत और रूस में आता रहा, तो इन दो इशूस को लेकर रश और इंडिया ने डिसाइड ये किया है कि हमारे विदेश मंतराले में कुछ लोगों को काम पे लगा देंगे कि आपस में कॉपरेशन करो और इन्फोरमेशन शेरिंग करो ताकि कल को कोई भी आतंगवादी हमला ना भारत में हो ना रश्या में हो और ड्रॉम प्रॉपरली इसके डोकुमेंट्स आज भी आपको रश्यान गर्रॉमेंट की वेबसाइट पे मिल जाएंगे तो यहां पर आप दे सकते हैं यह है मॉस्को डेकलरेशन बिपीन इंडिया और रॉश्या हिस्टोरिक डोकुमेंट है सन 2001 में भारत और रूस ने इसको साइन किया था इसके दोनों देशों ने यह डिसाइट किया कि international terrorism को हम मिल का रोकेंगे on international terrorism और यहां पे आप अगर देहोगे अफगानिस्तान के बारे में mention किया यहां पे लिखा है इंडिया और रुशन फेडरेशन आर क्लोजली फॉलोविंग देवलोप्मेंट और अफगानिस्तान और अफगानिस्तान और एम्पसाइज थे नेसेसिटी तो अवर्ट स्पिलिंग ओवर अफ कॉन्फिक बियॉंड बाउनरी तो प्रिवेंड फॉर्दर एक्स्टेंशन और और बताया जाता है कि उस टाइम अटल व्यारी वाश्वाई जी का ये मास्टर स्ट्रोक था भारत में कई आतंगवादी हमले इस तरीके से रोके गए थे रुशन इंडिया की रौने मिलके काम किया और काफी बार जो तालिबान के आतंगवादी भारत में अटाक कर सकते थ उनको इसी तरीके से रोका गया था और भारत के लिए रूस का यहाँ पर कॉपरेशन बहुत ही इंपॉरेंट इसलिए भी है क्योंकि पाकिस्तान और चाइना ने इंडिया को भार कर दिया था त्रायोका प्लस मीटिंग से यहाँ पर आपको पता होगा यह मीटिंग हाली मे होई थी और यहाँ पर अफगानिस्तान का इशू डिसकस किया गया मगर इंडिया की एंट्री को पाकिस्तान और चाइना ने ब्लॉक कर दिया था रष्या यहाँ पर चातरा के भारत एक बार को पाटिसपेशन करे ताकि अफगानिस्तान में जो बी चल रहा है जो भी ताले की सरकार को रेकोगनाईस करने का आने वाले कुछ महीनों में आप देखोगे के पाकिस्तान और चाइना ये दो देश धीरे-धीरे करना स्टार्ट कर देंगे तालिबान की सरकार को ये कहेंगे के बिलकुल तालिबान की इनका प्रेजिडेंट 제 जो भी ये भी चाता है कि रूस भी उसका साथ दे और अभी के लिए तालिबान को कोई official recognition रशा के थूर ना मिल जाए रशा ने भी यहाँ पर clearly ये का है कि जब तक हमको भी शोटी नहीं मिलती कि नई सरकार जो अफगानिस्तान में ये आतंगवार पर कड़े action लेगी हम इस सरकार को recognize नहीं करने वाले तो इस मामले में भी भारत और रूस की सेमती है और यहाँ पर obviously आपके mind में question आएगा कि इंडिया और रशा के relations तो आजकल फिर भी उतने friendly नहीं है जितने एक time पर थे USA तो हमारा strategic partner है जो बाइडन का ऐसे call क्यों नहीं आए देखिए यहीं पर कमजोरी आती है जो बाइडन की Donald Trump आप कह सकते हैं आपको याद होगा जब वो power में थे लगातार call करते थे PMO defeat भी करते लेगे Donald Trump का call आया है हमने discuss किया अफगान इशू को Joe Biden का अभी तक इस particular issue को लेकर कोई भी call नहीं आई Actually Joe Biden का आप अगर पूरा trend होगे न वो चाहते हैं कि जल से जल जो यह बुरा सपना है अफगानिस्तान के नाम का यह खतम हो मैं से दूर हो जाओं कोई मुसे सवाल ना पुछे अफगानिस्तान के बारे में तालिवान के बारे में और पूरा focus हो हमारा China Indo-Pacific पर तो इसलिए US की तरफ से जादा कुछ बात्चीर होनी रही इस पर Russia ही हमारा मैं काऊंगा सबसे important partner है regarding Taliban अफगानिस्तान issue ना वापस आते हैं अपने question पर जो मैं आपसे पूछा था International Army Games of 2021 ये host कर रहा है Russia अला कि कई और countries भी host कर रही है for example Vietnam और कई और देश भी है मगर primarily इसको host कर रहा है Russia तो इन International Army Games में इन countries में से कौन सा देश participation नहीं कर रहा तो सही उत्तर यहाँ पे option A है France यहाँ पे participation नहीं कर रहा क्योंकि ये games Russia आप कह सकते हैं sponsor करता है प्रमोट करता है तो USA, Germany, France हमेशा इन games से रहते हैं कोसो दूर interesting बात यह है कि इस साल पहली बार Saudi Arabia participate करेगा international army games में भारत और पाकिस्तान और चाइना भी यहाँ पर participation कर रहे हैं और finally आपे मैं यह भी add कर दूँ कि अनकाडमी का UPSC combo package available है simply यहाँ पर जाओ comment section में click करो यहाँ पर इस link पे और यहाँ पर परचेश कर सकते हैं यह unique combo pack जिसके अंडर आप UPSC prelims, mains, optional तीनों की ही त्यारी आप यहाँ पर कर पाएंगे बहुत से students हैं जो आज के समय यही combo pack परचेश कर रहे हैं क्योंकि आप अगर यह courses अलग-अलग परचेश करोगे तो आपको 10 से 15,000 रुपीज extra pay करने होंगे तो combo pack में वैसे ही आपकी saving हो गई उसके उपर आपको मिलेगा additional discount अगर आप यूज करते हैं यहाँ पर promo code PD10 the prices will fall even more so use the promo code PD10 and save your hard-earned money so इसी note के साथ यह है आपर वीडियो कांथ thank you for listening and as always God bless you all you